अस्सलाम वालेकुम a very warm welcome to my channel cooking and vlogging with Irsa. उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे, खुश होंगे, खैरियत से होंगे और मेरे व्लॉग का वेट कर रहे होंगे। तो सर्दियों की आमद आमद है और Sardiyan आएँ और फ़िश ना खाई जाए <laughs> ये हो नहीं सकता। तो हमने फ़िश मंगवाई थी, ये फ्राइडे नाइट की फ्राइडे नाइट के ये क्लिप्स हैं। तो उस दिन खाना किसी का भी नहीं मूड था, मतलब कोई घर की सब्ज़ी या कुछ और बीफ वगैरह चिकन वगैरह।
तो सुफियान और ज़ैनब लोग जाके ले आए जी जी फ़िश बहुत ही मज़े की और ये बड़ी यहाँ की फ़ेमस है। हमारे घर के मतलब पास ही है यहाँ पे एक शॉप, एक नहीं बहुत सारी हैं, तो उनमें से एक शॉप बहुत फ़ेमस है और उनकी फ़िश क्या ही आला, आप इसकी लुक चेक करें। और इतनी की मज़े की थी कि मुँह में बस देख के पानी आ रहा था और रुका नहीं जा रहा था। तो सबने जो है तकरीबन ये लेट भी काफ़ी लेके आए थे, तकरीबन साढ़े नौ दस बजे का टाइम हो गया था। फिर हम सबने बैठ के खाना शाना खाया, बहुत मज़ा आया, बहुत इंजॉय किया सबने फ़िश को। ज़ैनब की भी फेवरेट है, ज़ैनब को फ़िश खाना बहुत पसंद है और जब भी ये वाली स्पेशली फ़िश आती है तो ज़ैनब ज़रूर खाती है, कहती है मम्मा मेरे लिए फ़िश मुझे भी दें। तो इसमें से मैं मतलब ऊपर का जो मसाला वाला है ना वो टेक्सचर, वो मसाला उतार देती हूँ तो ज़ैनब बड़े शौक़ से खाती है। तो ये फ़िश वगैरह खाने के बाद ज़ैनब की और मूसा की हो रही थी जी मस्तियाँ, ये दोनों खेल रहे थे। और क्योंकि अब सर्दी आ गई है तो मैंने बेडशीट जो है वो वेलवेट की बेडशीट जो है बिछाई हुई है और बच्चे बड़े कंफर्टेबल रहते हैं, सर्दी नहीं लगती है बच्चे को, बड़े सॉफ्ट सी कम्फी सी लगती है। और साथ में पीछे आप कंफर्टर भी देख रहे होंगे। तो बस जी इनकी मस्तियाँ ऐसे ही चलती रहती हैं और माशाल्लाह से ये खेलते रहते हैं। ये नेक्स्ट डे की वीडियो हमने बनाए थे जी आलू बैंगन और साथ में चिकन इसमें ऐड किया था और साथ में बनाए थे जी राइस, बहुत मज़े के बने थे। सालन के लुक देखें कितना यमी लग रहा है और जितना ये देखने में यमी लग रहा है उतना ही खाने में भी था। यहाँ पे मैंने।
यहाँ पे मैंने राइस को लगाया हुआ था जी दम और मैं एक दफ़ा उठा के पहले देख चुकी थी, मैं लेने गई थी प्लेट, तो ये ज़ैनब अब उठा के दिखा रही है और इतने मज़े के बने थे और इतने अच्छे राइस जो है ये बने थे। एक एक ग्रेन इसका खिला खिला था और ये देखिए कितने खूबसूरत लग रहे हैं और लंबे लंबे राइस थे, बहुत ही प्यारे लग रहे थे देखने में भी और खाने में भी इनका टेस्ट बहुत अच्छा था। और आपको पता है आजकल नए चावलों की आमद आमद है, चावल आ रहे हैं, चावलों का सीज़न है, तो अच्छे से चावल आप भी ख़रीदें, बनाएं और खाएं। यहाँ मैंने राइस डाले थे ज़ैनब के लिए, उसे भूख लगी हुई थी, तो साथ साथ मूसा भी खा रहे थे थोड़े थोड़े से, उसको मैं जो प्लेन राइस है वो मैं खिला रही थी और ज़ैनब को पोटैटो के साथ मिक्स करके ज़ैनब बहुत शौक़ से खा लेती है। पोटैटो किसी भी सब्ज़ी में, किसी भी हंडिया में अगर आलू है ना तो वो मिक्स कर दें आप, चाहे रोटी के साथ लगा दें या फिर चाहे राइस के साथ, ज़ैनब बहुत शौक़ से खा लेती है और अल्हम्दुलिल्लाह कि ये अब खा लेती है, वरना She was like कि कुछ कुछ भी नहीं खाती थी, सिर्फ फीडर दे दें, कुछ भी खाना है, नो ममा, कुछ भी खाना है, राइस खा लो, नहीं जी, कुछ कोई अल्लाह वाली चीज़ ही लड़की मुंह में नहीं डालती थी। खैर जी, आलू बैंगन बने हुए थे तो मेरे मियाँ और आलू बैंगन खाएँ, ये तो आप हो ही नहीं सकता। पत्थर पे लकीर है कि सुफियान आलू बैंगन खा ले। आज तक उस बंदे ने आलू बैंगन को मुंह नहीं लगाया, पता नहीं क्या है, जबकि इतने अच्छे बनते हैं, इतने मज़े के बनते हैं आलू बैंगन। तो इनके लिए बना रही थी जी मैं ऑमलेट, अंडे प्याज वाला जो ऑमलेट होता है। और ये बड़ा आपको पता है झटपट बनने वाला होता है, जब कुछ भी खाने को नहीं घर पे बना होता हम लेडीज़ यही प्रेफर करते हैं यार प्याज और अंडे बना लेते हैं। वैसे तो हमारे घरों में इसको अंडे प्याज कहा जाता है, लेकिन अगर हम लोग थोड़ी सी फैंसी वाली <laughs> लैंग्वेज यूज़ कर लें तो हम कहेंगे जी ऑमलेट बनाया है। तो खैर जी अंडे प्याज यहाँ पे सुफियान के लिए बना रहे थे और उन्हें ना अनियन की रॉ स्मेल थोड़ी सी भी कहीं से आ जाए सही, इसलिए मुझे थोड़ा सा ज़्यादा ही इसको सौते करना पड़ता है सुफियान के लिए। बहुत ज़्यादा चूज़ी हैं खाने पीने के मामले में, ये चीज़ ऐसी नहीं तो ऐसे होनी चाहिए थी। खैर मैंने यहाँ पे अनियन को हल्का सा मैंने इसको हल्का सा नहीं थोड़ा सा ज़्यादा ही मैंने इसको सौते किया है, आपको इसके कलर से भी पता चल ही रहा होगा। और उसके बाद मैंने इसे स्पाइसेस ऐड किया। स्पाइसेस इसमें कोई एक्स्ट्रा नहीं ऐड करवाते हैं, सिर्फ नमक, मिर्च और हल्दी, that's it. और ये मेरी अम्मी की रेसिपी है। मेरी अम्मी भी ऐसे ही अंडे प्याज बनाती हैं और बहुत ही मज़े के। मेरे अब्बू आज भी अगर कुछ नहीं है तो मेरे अब्बू कहेंगे भाई अंडे प्याज बना दो। अम्मी के हाथ के बहुत ही मज़े के लगते हैं। लेकिन मेरी अम्मी की सिर्फ ये इसमें डिफरेंस होता है कि मेरी अम्मी इसमें धनिया भी लास्ट पे ज़रूर ऐड करती हैं, तो सुफियान को धनिया किसी भी हंडिया में अच्छा नहीं लगता है। खैर जी मैंने अच्छे से यहाँ पे प्याज और मसाले जो हैं वो अच्छे से मिक्स कर लिए हैं और थोड़ा सा मैंने पानी ऐड कर दिया ताकि स्पाइसेस जो हैं वो जले नहीं। और फ्राइंग पैन जो था ना वो काफ़ी हॉट था, ऑयल काफ़ी गर्म हो चुका था, तो मुझे था कि लाल मिर्च का पाउडर जब वो जल ना जाए, और वैसे भी, भी स्पाइसेस जल जाएँ तो छींकें सी आने लग जाती हैं। तो यहाँ जी मैंने दो अंडे उसके बाद इसमें ऐड किए थे और ऊपर से <clears throat> green chillies ढेर सारी इसमें ऐड कर दी, जो कि सुफियान को बहुत पसंद है। किसी भी हंडिया में आपको पता है, पता ही होगा कि मैं अक्सर जब कोई भी चिकन या कोई भी सब्ज़ी की रेसिपी आपके साथ शेयर करती हूँ तो मैं लास्ट में कच्ची ग्रीन चिलीज़ जो इस तरह से चॉप करके ज़रूर डालती हूँ। और ये है जी ऑमलेट की फ़ाइनल लुक, अंडे प्याज की फ़ाइनल लुक। बहुत ही मज़े का सिंपल सा लेकिन बड़ा मज़ेदार बना था। साथ में मैंने दो अदद रोटी बना दी थी और फिर सुफियान ने जो है शौक़ से आराम से खा ली थी। उसके बाद जी अंडे बॉयल किए थे बच्चों के लिए और ये देखिए आप इसमें से स्मोक अंडे में से निकलते हुए देख रहे होंगे, लेकिन मूसा छोड़ नहीं आता। मूसा ने इतने शौक़ से इसको पकड़ा हुआ था जैसे कोई खेलने की चीज़ हो, मुंह में डालने की, मुंह में डाला था लेकिन उसको बाइट नहीं देनी आ रही थी। साथ में मैंने चाय बनाई थी।
और ये अब आपको पता है सर्दियों, सारी सर्दियों में यही होता है, अंडे बॉयल कर लो चाहे रात में कंफर्टर में, ब्लैंकेट में बैठ के बहुत ही मज़ा आता है। तो ये जी मेरा आज का व्लॉग था छोटा सा, उम्मीद करती हूँ कि आपको अच्छा लगा होगा। लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।